बच्चों आज हम लोग पढ़ने चल रहे हैं इस्थिर वैद्युत्की कप्छा बारा के भौत्की का पहला ध्याय इस्थिर वैद्युत्की इसमें हम लोग आवेशों के बारे में पढ़ चुके हैं आवेशों के गुण के बारे में पढ़ चुके हैं अब हम लोग दो आवेशों के बीच लगने वाले बल के परिमार को अस्थापित करने वाला जो नियम है अर्थाद कुलाम का नियम ये हम लोग पढ़ेंगे कुलाम का नियम एक प्रक्टिकल ला है जो कि दो आवेशों के बीच लगने वाले बल को गवन करता है उस बल के परिमार को प्रदर्शित करता है यहां हम लोग एक चीज़े जानेंगे कि बिंदु आवेश क्या है कुलाम का नियम जो है बिंदु आवेशों के लिए ही कारिरत होता है और तब जबकि उनके बीच की दूरी आवेशों के आवेशों का जो आवेशों वो इस्थिर ही यानि कि इस्थिर अवस्था में आवेशों के बीच लगने वाले बल का परमार का आकलन यह कुलाम का निय बिंदु आवेश वह आवेश होता है जिसका परिमाण बहुत अधिक हो लेकिन परिमाण की तुलना में वह बिंदु जिस बिंदु पर इसका फील्ड या बल की गड़ना की जा रही हो वह दूरी अधिक हो अर्थात जब आवेश की परिमाण की तुलना में दूरी बहुत अधिक हो तब अतधिक दूरी के लिए कोई भी आवेश बिंदु आवेश की भात विवहार करता है तो कुलाम का नियम की दो सर्ते हैं कि आवेश जो होने चाहिए वो बिंदु आवेश होने चाहिए और आवेश इस्थिर अवस्था में होने चाहिए यहाँ इस्थिर अवस्था का ताथ पर है कि आवेश एक दूसरे के सापेच इस्थिर अवस्था में हो अर्थात उनके बीच की दूरी आपस में बदल न रही हो तभी कूलाम का नियम फालो होता है तो माल लेते हैं कि एक आवेश Q1 है और एक आवेश Q2 है यह आवेश धन-धन हो सकते हैं धन-धन हो सकते हैं रिन-धन हो सकते हैं तो माल लेते हैं कि यह आवेश दोनों अभी धनात्मक है जब दो आवेश धनात्मक होते हैं इनके बीच की दूरी हम माल लेते हैं आर है यह बिंदु आ वेश हैं यानि कि इन आवेशों के तुलणा में यह दूरी बहुत ही अधिक है यह दोनों आवेशों पर अब बल एक दूसरे के कार्ड लगेगा हम लोग जानते हैं कि यह के समान प्रकित के आवेशों में प्रतिकर्षन का गुण होता है अब इस बल को हम लोग बोलते हैं वेक्टर F12, पहले आवेश पर दूसरे आवेश के कारण लगने वाला बल, और Q2 पर लगने वाले बल को हम बोलते हैं वेक्टर F21, हम लोग देख रहे हैं कि इन दोनों बलों की दिशाएं जो हैं वो क्या हैं विपरीद हैं, तो खुलाम का नियम क्या काता है, कि दो इस्थिर बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला वैद्युत आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण बल, उन आवेशों के परिमारों के गुडन फल के अनुक्रमानुपाती और उनके बीच की दूरी के वल्व के व्यूत्क्रमानुपाती होता है, यहानिकि यह बल यह प्रपोर्शनल टू व्यूवन Q 2 और यह इन वर्सली प्रपोर्शनल टू विद्च कुमानुपाती आर स्कुएर के होता है, यहाँ F जो है वो F1,2 को भी F कहा गया है F2,1 को भी यहाँ पर वेक्टर F2,1 का जो परिमार है वो वेक्टर F1,2 के बराबर है और इसी को हमने क्या माल लिया है? F माल लिया है तो चुकि यहाँ पर अभी हम इसका परिमार देख रहे हैं इसलिए परिमार रोप में यह चीज हमने लिखी है, तो यहां f x2 क्या हो जाएगा, तब f अनकुमानुपाती q1 into q2 by r², तब f बराबर एक नीतांग का गुड़ा होता है यहां, यह अनकुमान पाती q1, q2 बटा r², जहां k जो है वो एक नीतांग है, जिसकी value बात में गास ने निकाली, इसको बलते है k बराबर 1 by 4 by epsilon not, और इसकी value आती है 9 बुड़े तसकी घार, 9 newton, meter square प्रती, q2, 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 तो यहां इस सब्द को हम लोग बोलते है epsilon, 0 या epsilon not, अच्छा, इस epsilon not की जो value होती है, वो 8.854, इसको cross multiply करके हम लोग निकाल सकते हैं, 10 की power minus 12, और इसका मात्रा किसका उल्टा हो जाएगा, कूलाम square प्रती, newton, meter square, epsilon not को क्या करते हैं, वायू या निर्वात की विद्दुद सीलता, इसका मतलब इस f को ऐसे भी निखा जा सकता है, तो यहां पर यह एफ जो निकला है, यहां यह epsilon not है, इसका मतलब है कि यह वायू या निर्वात में यह आवेश रखी हैं, अगर यह वाय या निर्वात के अलावा किसी अन्य माध्यम में रखे जाते, तब किसी अन्य माध्यम में, यह माध्यम में यह माध्यम हो जायगा, और यह क्या हो जाएगा, वन बाई फोर पाई केवल एपसालन हो जाएगा, एपसाइलन इंटू क्या है माध्यम की विद्धुद सीलता किसी पदार्थ का वह गुण है जिसके कारण किसी आवेश का जो अन्य आवेशों पर प्रभाव है वह कम हो जाता है जैसे इस आवेश का इस आवेश पर प्रभाव है जिसके कारण पर प्रतिकर्षन बल यहां लग रहा है अगर यहां माध्यम को रख दिया जाए जैसे माईका रख दिया जाए यहनी अभरक रख दिया जाए तो एक आवेश का दूसरे आवेश पर जो प्रभाव है वो कम हो जाता है तो जो किसी आवेश के दूसरे आवेश पर प्रभाव को कम करने वाला जो कारक है वो कारक माध्यम की विद्धु सीलता कहलाता है यानि कि विद्धु सीलता जितनी ज़्यादा होगी किसी माध्यम की उतना ही आवेश का प्रभाव दूसरे आवेश पर कम पड़ेगा यहां से हम लोग देख रहे हैं कि विद्व सिल्ता जैसे जैसे बढ़ती जाएगी माध्यम में आवेशों के बीच लगने वाला बल घटता जाएगा इसका अलग माध्यम की विद्व सिल्ता अलग अलग घोटी हे इस बल को हम लोग ये अब ऑयर भी लिख सकते हैं यही याफ ऑयर भी है यही बल हमारा क्हा है यही यह हमारा या र वं टु है यही यह ओ फू वरन है यह परिमार्ठ है बल्यों का इऊएँ यही हमारा माड आफ एफ वन टू है यहीं हमारा माड आफ एफ टू वन है तो इस तरह से माध्यम में इस तरह से बोजाएगा अब अगर हम इस तर्मी करण को एक को दो से भाग करते हैं एक को दो से भाग देने पर तो बाया पक्ष भाग देंगे दाया पक्ष भाग देंगे यहाँ वन बाय फूर पाई क्यों वन वन क्योटू बटार स्क्वार बचेगा क्या यह एपसाइलन उपर पहुंच जाएगा एक्साइलन नाठ नीचे पहुंच जाए तो यहाँ एक्साइलन अपान एक्साइलन नाठ जो है वह एक क्या होगा नेतान्क होगा है ना और इसी को हम लोग एक्साइलन आर कहते हैं या कैपिटल के क्या कहते हैं एक्साइलन आर या के एक्साइलन आर को माध्यम की सापेच विद्धु सिलता हैं अब के को क्या कहते हैं माध्यम का परावैदुतांक माध्यम का परावैदुतांक कहते हैं तो यह के और एक्साइलन आर का जो मान होता है वह आपस में बराबर होता है तो अगर कोई पूछे कि परावैदुतां की परिभासा क्या है तो परावैदुतां की दो परिभासा बनी क्या बनी एक बल के पडों में यहां आ चुकी और एक फिर दुसीलता की अनुपात की रूप में तो इस तरह से चुकरे ये दूनों मातरक एक ही रहेंगे तो के का कोई मातरक नहीं होती है तो मातरक कि यहां से परभासा क्या जाएगी अगर प्रसनगाता है उत्तरप्देश के योपी बोल के कोशन में की परवयदतान की परिभासा लिखी तो परावेद्यतांग चुकि माध्यम का एकवा है तो किसी माध्यम का परावेद्यतांग उस माध्यम की वैदु सीलता और वायू या निर्वात में वैदु सीलता के अनुपात को कहते हैं दूसरी परिभासा क्या होती है किसी माध्यम का परावेद्यतांग वायू या निर्वात में रखे दो बिंदु आवेशों को के बीच लगने वाले बल यफ एयर और उन्हीं आवेशों को उस माध्यम में रखने पर उनके बीच लगने वाले बल यानि यफ मेडियम के नियम है बढ़ियां से हम लोग इसको पढ़ लेंगे इस पर आंकी प्रसन लगते हैं यह कुलाम के नियम का अधिश रूप है तुकि यहां भी वेक्टर नहीं लगा है रेक्टर रूप में इसमें दिशाओं का भी ज्यान होना आवश्यक है तो अगले टापिक में अगले ले लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे